हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो जैसा कि हम लोग देख रहे थे feg02 का June 2023 का सॉल्यूशन, ठीक है। इसका मैंने क्वेश्चन नंबर 1, क्वेश्चन नंबर 2, क्वेश्चन नंबर 3 बना के डाल दिया है और आज हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर 4, ठीक है। तो ये क्वेश्चन कह रहा है read the following passage and make notes in appropriate format, give it a suitable title, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी 10 मार्क्स का है और इसमें देखिए 3-4 क्वेश्चन आते हैं, 20, 10, 10, 10, तो आराम से बन जाएगा आपका क्वेश्चन, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा। तो इसमें देखिए आपको एक पैसेज दिया हुआ है, ये देखिए पूरा पैसेज दिया हुआ है और इसका आपको बोल रहा है एक छोटा सा नोट्स बनाने के लिए। तो ये जो पैसेज है ना, आप इस पैसेज का ऐसे समझिए कि वन बाई थर्ड या वन बाई टू पार्ट आप पैसेज के रूप में लिख सकते हो, ठीक है। तो देखिए आप इसको पूरा पढ़ लेंगे, पढ़ लीजिए एकदम अच्छे से, समझ लीजिए कि क्या बोल रहा है पैसेज में, और उसके बाद उसके ऊपर लिखना शुरू कर दीजिए नोट्स। अपने हिसाब से भी लिख सकते हो, इस पैसेज में पढ़ लिए जो जो जान गए उसके हिसाब से लिख सकते हो, या फिर अगर आप बिल्कुल ही नूब हो, आपको नहीं समझ में आ रहा है क्या लिखना है, तो आप इसी में से ऐसे मान लीजिए यहाँ से उठाए, ये मैं जिनको बिल्कुल ही नहीं आता उन लोगों के लिए बता रहा हूँ, यहाँ तक लिख दिए, ठीक है। या फिर मैं ऐसी एग्जाम्पल के लिए दे रहा हूँ, मैं रीड नहीं किया हूँ, ठीक है। या फिर यहाँ तक लिख दिए, उसके बाद फिर ये 2-4 लाइन छोड़ के फिर यहाँ से लिख दिए, इस तरह से वन बाई थर्ड करके इसका लिख सकते हो, वन बाई सेकेंड करके इसका लिख सकते हो, इस तरह से जिनको बिल्कुल नहीं आता है और जो रीड करके समझ सकते हैं वो ऐसे लिख दीजिएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे टाइटल भी लिखने बोला है, तो पहले इसका टाइटल दे देते हैं हम लोग। तो देखिए मैंने टाइटल दिया है इफेक्टिव बिजनेस लेटर लाइट राइटिंग, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे ना जो है, अम, बात क्या है कि बिजनेस राइटिंग, जब आप कोई लेटर लिखते हो बिजनेस में तो वो कैसे लिखता है। तो देखिए यहाँ पे शुरू भी किया है, a good business letter is one that get result, है ना। बिजनेस लेटर जो हम लोग बिजनेस में जो कोई लेटर लिखते हैं वो क्या होता है उसके बारे में, ठीक है। तो देखिए the best way to get result is to develop a letter that in, in its appearance, style and content, ठीक है। तो वही सब है कि एक बिजनेस लेटर कैसा होना चाहिए। तो वही देखिए मैंने इसका एकदम अच्छा सा टाइटल सुना है, इफेक्टिव बिजनेस लेटर राइटिंग, है ना। तो ये हुआ टाइटल। ये अगर आप टाइटल लिख देते हो ना तो आपको इस, इसका ही 2 मार्क्स 3 मार्क्स मिल जाएगा 10 मार्क्स में से। और उसके बाद ये नोट्स उठा के लिख दीजिएगा। देखिए मैंने नोट्स लिखा है इतना, one by second, one by one by two, one by three कह सकते हो इसको। तो देखिए मैंने लिखा है a good business letter is one that achieves result emphasizing the importance of, uh, conveying information efficiently through its appearance, style and content. देखिए मैंने वही चीज़ लिखा है, देखिए आप जो पढ़े थे यहाँ पे, देखिए a good business letter is one that get result, the best way to get result is to develop a letter that, uh, in its appearance, style and content convey information efficiently, ठीक है। तो यही सब है। देखिए मैंने इसको लिखने का तरीका चेंज कर दिया है, है ना। तो अगर आपको English आता है तो आप ऐसे लिख सकते हो आराम से, और नहीं आता है तो आप वही सेम चीज़ लिख देते पहले ही वाला।
तो जब आप इसको पढ़ोगे ना, ये पूरा पढ़ लीजिएगा, अभी भी आप अगर पढ़ना होगा तो। और देखिए जब ये नोट्स लिखा है इसको भी आप आराम से पढ़ लीजिएगा। तो देखिए, to be effective a business letter should be concise, avoiding unnecessary words and lengthy introduction, acknowledging the assumed business of the reader. ठीक है, तो यही सब है। देखिए यहाँ पे भी वही सब है। To perform this function a business letter should be concise, clear and courteous. The business letter must be concise, don't waste words. ठीक है, यही सब सेम चीज़ है, बस मैंने इसको अलग ढंग से लिखा है। नोट्स का मतलब वही चीज़ है, आप जो लिख रहे हो, जो इसमें पैरा में है उसी को आप अलग ढंग से लिखिए, उसको थोड़ा छोटा कर दीजिए, अगर कुछ जो एक्स्ट्रा लाइन लग रहा है उसको हटा दीजिए। ठीक है, तो इसी तरह से मैंने देखा यहाँ पे पूरा नोट्स लिखा हुआ है, आप पूरा पढ़ सकते हो इस नोट्स को। ठीक है, तो मैं बस यहाँ ये पेपर मेरा पूरा इसको सॉल्व करने का ये बैठ के कि मैं आपको एक एक टॉपिक रीड करके नहीं सुनाया हूँ। ठीक है, क्योंकि वो रीड करके कोई फ़ायदा नहीं, आपका भी टाइम वेस्ट होता और वीडियो भी लेंदी होता, कोई काम का नहीं होता। मैं वीडियो इफेक्टिव बनाना चाह रहा हूँ जो आपको काम आ सके। ठीक है, मैं बस क्वेश्चन दे दिया हूँ, उसको किस तरह से आपको परफॉर्म करना है एग्जाम में, मैं वो बता रहा हूँ। ठीक है, क्योंकि टॉपिक तो ये सेम नहीं आ जाएगा ना, अलग ही आएगा, तो आपको लिखना तो अलग ही है, इसलिए मैं यहाँ पे बस पूरा रीड करके नहीं सुना रहा हूँ। लेकिन देखिए ऐसे लिख दीजिएगा टाइटल एकदम ऐसे ब्लैक कोई अलग पेन से एकदम अच्छे से, उसके नीचे फिर स्पेस लाइन खींच दीजिएगा और उसके फिर एक लाइन दो लाइन नीचे छोड़ के उसके बाद लिखना शुरू कीजिएगा। इस ढंग से लिखना है एग्जाम में। ठीक है, तो बस यही था इस क्वेश्चन के लिए। आशा करते हैं मतलब Playlist आपको समझ में आ गया होगा पूरा। अगर ये पूरा Playlist चाहिए होगा feg02 का June 2023 का, तो आप ऐसे एग्जाम मेरे को इंस्टा पे मैसेज कर सकते हो, लेकिन एकदम अच्छे से लिखिएगा feg02 June 2023 का सॉल्यूशन, या फिर आप डायरेक्ट इस वीडियो का लिंक कॉपी करके मेरे को वहाँ पे इंस्टा पे भेजिए और बोल दीजिए वाला पीडीएफ चाहिए। ठीक है, फ्री पीडीएफ नहीं है, पहले भी बता दिया हूँ, पेड पीडीएफ है, तो आप पेमेंट करोगे और मैं ये वाला पीडीएफ आपको प्रोवाइड करवा दूँगा। ठीक है, और एक बात, मैंने ना ये अगर आप फर्स्ट सेमेस्टर में हो, अगर ये पेपर देख रहे हो bca वाले में, तो मैंने उसका bca 011, bca 012, ECO 01, EC 01, ठीक है, और ये feg02 सभी का previous year सॉल्व करवा दिया है और इन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है bca 012 मैथ्स वाला, क्योंकि इसमें दिक्कतें करती है लोगों को, तो मैंने इसका प्रीवियस चार पेपर सॉल्व करवा दिया है। तो अगर आप लोग प्रीवियस चार पेपर को कर लेते हो ना, तो आप आराम से, मतलब बहुत ज़्यादा ईजिली पास हो सकते हो। मैं बोल रहा हूँ बहुत बेहतर मार्क्स ला सकते हो, एट्टी प्लस ला सकते हो, लेकिन आपको उसके लिए प्रीवियस चार पेपर के सभी क्वेश्चंस को एकदम अच्छे से करने आना चाहिए। ठीक है, अगर आप लोग नहीं देखे हो Playlist को ज़रूर देखिएगा, उसमें तो कितने सारे क्वेश्चन रिपीटेड ही होते हैं, एकदम बिल्कुल वैल्यू तक बदलते नहीं है, एकदम सेम टू सेम वैल्यू आ जाते हैं। मैंने bca 011 यानी कंप्यूटर का भी सॉल्व करवा दिया है, उसका भी लिंक दे दूंगा, ECO 01 उसका भी लिंक दे दूंगा। ठीक है, सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
तो वो सब वीडियो को भी ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। और आप एग्ज़ाम से I know वक्त नहीं होगा आपके पास, तो इस सेमेस्टर तो जो हुआ सो हुआ, लेकिन नेक्स्ट सेमेस्टर से प्रॉपर पढ़ाई शुरू कीजिएगा, ठीक है। एकदम स्टार्टिंग से ही पढ़ना शुरू कीजिएगा। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको सब मिल जाएगा इस चैनल पे, उस पढ़ाई से रिलेटेड सब कुछ फर्स्ट सेमेस्टर से, ठीक है। फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ में सभी का कंटेंट डालना शुरू कर दिया हूँ। तो इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।